अध्याय दस, त्रिभुजों की सर्वांग समता CONGRUENCY OF TRIANGLES। सर्वांग समता क्या है? चित्र एक में त्रिभुजों को देखें, क्या ये एक जैसे हैं? एक त्रिभुज पर दूसरा त्रिभुज रखें तो क्या वे एक दूसरे को ढक लेंगे? यहाँ तो हम देख सकते हैं कि ये एक जैसे नहीं हैं, क्योंकि इनकी भुजाएँ एक बराबर नहीं हैं। कैसे पता लगेगा कि कोई दो आकृतियाँ एक दूसरे को ढक लेंगी अथवा नहीं? दिए गए दोनों त्रिभुजों के लिए ऐसा तभी होगा जब बिंदु ए बिंदु डी पर, बिंदु बी बिंदु ई पर तथा बिंदु सी बिंदु एफ पर पड़े। और ऐसा तभी होगा जब त्रिभुजों की सभी भुजाएँ व सभी कोण बराबर हों, यानी जब दोनों त्रिभुज सर्वांग सम हों। सर्वांग सम होने का अर्थ है सभी अंगों का समान होना। ऐसी आकृतियाँ जिनके सभी अंग समान होते हैं, एक दूसरे को पूरी तरह ढक लेती हैं। त्रिभुजों के संदर्भ में सभी अंग समान होने का अर्थ है सभी भुजाओं एवं कोणों का दूसरे त्रिभुज की संगत भुजाओं एवं कोणों के समान होना। इसी तरह हम चतुर्भुज, पंचभुज आदि में भी सर्वांग समता की बात कर सकते हैं, परंतु क्या दो आकृतियों की सर्वांग समता के लिए उनके सभी अंगों की समानता की जांच करना आवश्यक है, अथवा किन्हीं विशेष परिस्थितियों में कुछ अंगों को देखकर भी उन्हें सर्वांगसम कह सकते हैं? आइए वृत्त, वर्ग और आयत के संदर्भ में हम इन्हें समझते हैं। जैसे वर्ग में चार भुजाएँ व चार कोण होते हैं, प्रत्येक भुजा बराबर एवं प्रत्येक कोण 90 अंश का होता है। दो वर्गों की एक भुजा ही समान हो तब हम कह देंगे कि दोनों वर्ग सर्वांगसम है और दोनों एक दूसरे को पूरी तरह से ढक लेंगे। लेकिन एक आयत की एक भुजा दूसरे आयत की संगत भुजा के समान हो तो क्या वे भी सर्वांगसम होंगे? जाहिर है ऐसा नहीं होगा। जब दोनों आसन्न भुजाएँ दूसरे आयत की संगत भुजाओं के समान हो तभी दोनों आयत सर्वांगसम होंगे। वृत्तों में तो सिर्फ त्रिज्या समान होने पर ही वे एक दूसरे को ढक लेंगे। संक्षेप में हम कह सकते हैं, चित्र तीन देखें, दो वर्ग ए बी सी डी और पी क्यू आर एस सर्वांगसम होते हैं यदि ए बी बराबर पी क्यू।
दो वृत्त सर्वांगसम होते हैं यदि उनकी त्रिज्या समान हो, यानी O1A बराबर O2B। आप चित्र चार देखिए, O1A O2B के बराबर होगी, तब दोनों वृत्त सर्वांगसम होंगे। चित्र पाँच देखिए। इसी प्रकार दो आयत सर्वांगसम होते हैं यदि उनकी संगत आसन्न भुजाओं के माप बराबर हो, यानी ए बी बराबर पी क्यू और ए डी बराबर पी एस। क्या हम त्रिभुजों की सर्वांग समता के लिए कुछ शर्तें ढूंढ सकते हैं? इस अध्याय में हम इसी बात की पड़ताल करेंगे। त्रिभुजों की सर्वांग समता CONGRUENCY OF TRIANGLES। ज्यामिति में त्रिभुज सबसे कम रेखाखंडों से बनी बंद आकृति है। सभी बहुभुज त्रिभुजों से ही बने होते हैं, इसलिए त्रिभुजों की सर्वांग समता पहचानना बहुभुजों की सर्वांग समता जांचने के लिए उपयोगी है। हम जानते हैं कि दो त्रिभुज सर्वांगसम होंगे यदि उनकी संगत भुजाओं व संगत कोणों के माप बराबर हों। त्रिभुजों के अवयवों में संगतता congruency in parts of triangle। दो त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर देखें। इनमें यदि ए बी को पी क्यू के संगत माने तो बाकी अंक नीचे तालिका अनुसार संगत है। चित्र छह में दो त्रिभुज बने हुए हैं, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर। आप देख सकते हैं कि इनकी संगत भुजाएँ कौन-कौन सी हैं, संगत कोण कौन से हैं और शीर्ष कौन-कौन से संगत हैं। आप तालिका में देखें, पहले त्रिभुज ए बी सी की भुजा ए बी और दूसरे त्रिभुज पी क्यू आर की भुजा पी क्यू संगत भुजाएँ हैं। इसी तरह भुजा बी सी भुजा क्यू आर के संगत है और भुजा ए सी भुजा पी आर के संगत है। कोणों की संगतता के संदर्भ में हम दोनों त्रिभुजों में देख सकते हैं कि कोण ए संगत है कोण पी के और कोण बी संगत है कोण क्यू के। इसी तरह कोण सी संगत है कोण आर के। शीर्षों के संबंध में हम कह सकते हैं ये शीर्ष ए संगत है शीर्ष पी के, शीर्ष बी संगत है शीर्ष क्यू के और शीर्ष सी संगत है शीर्ष आर के। दोनों ओर तीर का चिन्ह संगतता को प्रदर्शित करता है और जो देख रहे हैं वह चिन्ह सर्वांग समता का संबंध बताता है। यदि दो त्रिभुज त्रिभुज ABC तथा त्रिभुज PQR सर्वांगसम है, यानी त्रिभुज ABC सर्वांगसम त्रिभुज PQR, तो AB बराबर PQ, BC बराबर QR और AC बराबर PR। कोण A बराबर कोण P, कोण B बराबर कोण Q और कोण C बराबर कोण R। त्रिभुज BCA सर्वांगसम त्रिभुज QRP या इसे त्रिभुज CAB सर्वांगसम त्रिभुज RPQ भी लिख सकते हैं। हम जानते हैं कि त्रिभुज ABC और त्रिभुज BCA अथवा त्रिभुज CAB एक ही है। त्रिभुज BCA को त्रिभुज QRP के सर्वांगसम लिख सकते हैं, परंतु हम इसे इस प्रकार नहीं लिख सकते। त्रिभुज ABC सर्वांगसम त्रिभुज RQP या त्रिभुज BCA सर्वांगसम त्रिभुज RPQ। त्रिभुजों की सर्वांगसमता में शीर्षों व कोणों के क्रम को सही प्रकार से लिखना आवश्यक है। सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भागों के लिए संक्षेप में स, त्रि, स, भ लिखा जाता है, जिसे CPCT या corresponding part of congruent triangle कहते हैं।